आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं शरद बाघेला। सबसे पहले इस बुलेटिन के मुख्य समाचार। नगरीय निकाय के पहले चरण के परिणाम घोषित, भोपाल, इंदौर, सतना, खंडवा, बुरहानपुर सहित सात नगर निगम पर बीजेपी की जीत। ग्वालियर, जबलपुर और छिंदवाड़ा में बने कांग्रेस के महापौर, सिंगरौली में आम आदमी पार्टी की मेयर उम्मीदवार जीती, नगरपालिका और नगर परिषद में भाजपा का पलड़ा भारी। देश ने 18 महीनों के भीतर 200 करोड़ कोविड रोधी टीके लगाने की ऐतिहासिक उपलब्धि हासिल की। प्रधानमंत्री ने कहा, अभियान को अद्वितीय बनाने में योगदान देने वालों पर गर्व। और लगातार बारिश से नर्मदा, ताप्ती, शिप्रा समेत सभी छोटी बड़ी नदियों का जलस्तर बढ़ा। अब समाचार विस्तार से। प्रदेश में पहले चरण के नगरीय निकाय चुनाव परिणाम आज घोषित किए गए। ग्यारह नगर निगम में से भारतीय जनता पार्टी के सात महापौर उम्मीदवारों ने जीत हासिल की, जबकि कांग्रेस को तीन और आम आदमी पार्टी के एक महापौर उम्मीदवार ने विजय प्राप्त की। हमारे संवाददाता ने बताया कि भाजपा के भोपाल, इंदौर, उज्जैन, सतना, खंडवा, बुरहानपुर और सागर में महापौर प्रत्याशियों ने जीत हासिल की है। वहीं कांग्रेस के महापौर उम्मीदवारों ने ग्वालियर, जबलपुर और छिंदवाड़ा में विजय प्राप्त की। हालाँकि कई स्थानों पर जीत की औपचारिक घोषणा बाकी है। सतना में भाजपा के योगेश ताम्रकार ने चौबीस हजार नौ सौ सोलह मतों से कांग्रेस के सिद्धार्थ कुशवाहा को पराजित किया। बुरहानपुर में भाजपा प्रत्याशी माधुरी पटेल ने 542 वोट से जीत दर्ज की। उन्होंने कांग्रेस प्रत्याशी शहनाज अंसारी को हराया। यहाँ नोटा के 677 वोट मिले हैं। खंडवा में भाजपा प्रत्याशी अमृता यादव जीती। उन्होंने कांग्रेस की आशा मिश्रा को उन्नीस हजार सात सौ पैंसठ वोटों से हराया। सागर में भाजपा की महापौर प्रत्याशी संगीता सुशील तिवारी ने कांग्रेस की निधि सुनील जैन को बारह हजार छह सौ पैंसठ वोट से हराया। यहाँ वार्ड अड़तालीस अड़तालीस वार्ड पार्षदों में से भाजपा ने 40, कांग्रेस ने सात और एक वार्ड में निर्दलीय उम्मीदवार चुनाव जीता है। सिंगरौली नगर निगम से आम आदमी पार्टी के उम्मीदवार रानी अग्रवाल ने नौ हजार एक सौ उनसठ वोट से जीत दर्ज की। उन्होंने कांग्रेस के अरविंद चंदेल को हराया। भाजपा के चंद्र प्रकाश विश्वकर्मा तीसरे नंबर पर रहे। प्रदेश में 36 नगर पालिकाओं के लिए हुई मतगणना में 31 पर भाजपा को स्पष्ट बहुमत मिला। कांग्रेस चार नगर पालिकाओं पर सिमटती दिख रही है। मंदसौर में नगर पालिका के 40 वार्डों में 29 पर भाजपा का कब्जा जमाया है, जबकि कांग्रेस को आठ सीटें मिली हैं। वहीं तीन निर्दलीय प्रत्याशियों ने जीत दर्ज की है। आम आदमी पार्टी ने भी नगरीय निकायों में ताकत दिखाई है। मुरैना के पोरसा, डबरा और शाजापुर नगर पालिका में भी आम आदमी पार्टी के उम्मीदवार जीते हैं। दतिया, बैतूल, हरदा, राजगढ़, ब्यावरा, शाजापुर, विदिशा, पन्ना, नरसिंहपुर, करेली, गोटेगांव, गाडरवाड़ा और अंबा में भाजपा प्रत्याशी जीत चुके हैं।
वहीं सिवनी, उमरिया, लहार और पनागर में कांग्रेस जीत चुकी है। हरदा नगर पालिका में 22 वार्डों में 14 पर भाजपा और 8 पर कांग्रेस के उम्मीदवार जीते हैं। दतिया में 36 में से 32 सीटें भाजपा ने जीती है। यहाँ कांग्रेस को तीन सीटें मिल पाई हैं। सीहोर नगर पालिका के 35 वार्डों में भाजपा 22 पर जीत चुकी है, कांग्रेस नौ पर और तीन वार्डों में निर्दलीय जीते हैं। पन्ना में भाजपा के 19 उम्मीदवार जीते हैं। यहाँ कांग्रेस को सिर्फ़ छह वार्डों में जीत मिली है। विदिशा में भाजपा के 16 उम्मीदवार और कांग्रेस के पाँच उम्मीदवार जीते हैं। जबलपुर के सिहोरा में 18 वार्डों में नौ पर भाजपा, सात में कांग्रेस और दो निर्दलियों के खाते में जीत आई है। गुना में भाजपा के 19, कांग्रेस के 12 और छह निर्दलीय जीते हैं। शिवपुरी ज़िले के बदरवास, रन्नौद और खनियाधाना नगर परिषदों में भाजपा के पार्षद प्रत्याशी ज़्यादा जीत कर आए हैं। राष्ट्रपति निर्वाचन के लिए कल मतदान होगा। इसके लिए भोपाल में मतदान केंद्र विधानसभा भवन को बनाया गया है। मतदान की प्रक्रिया सुबह दस बजे से शुरू होगी और शाम पाँच बजे संपन्न होगी। विधानसभा सचिवालय की ओर से जारी विज्ञप्ति में बताया गया कि मतदान दिवस को विधायकों के साथ आने वाले अन्य व्यक्तियों के प्रवेश को वर्जित किया गया है। इसके साथ ही मतदान के दिन मीडिया प्रतिनिधियों के लिए निर्वाचन कार्यालय के सीमित क्षेत्र तक सुविधा अनुसार सीमित संख्या में चित्र और वीडियोग्राफी हेतु प्रवेश सुरक्षा मापदंड के अनुसार होगा। अब समाचार में वक्त है एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद एक बार फिर समाचार में आपका स्वागत है। भारत ने 18 महीने के भीतर 200 करोड़ कोविड टीके लगाने की ऐतिहासिक उपलब्धि हासिल की है। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने इस उपलब्धि पर सभी भारतीयों को बधाई दी है। ट्वीट संदेश में श्री मोदी ने कहा कि भारत ने एक बार फिर इतिहास रच दिया है। उन्होंने कहा कि उन्हें भारत के टीकाकरण अभियान को सफलतम बनाने में योगदान करने वालों पर गर्व है। स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री मनसुख मंडाविया ने कहा कि वैज्ञानिक अनुसंधान, टीकों के उत्पादन और राष्ट्रव्यापी टीकाकरण अभियान के विशाल नेटवर्क से ये सफलता प्राप्त की गई है।
आकाशवाणी से विशेष बातचीत में श्री मंडाविया ने कहा कि प्रधानमंत्री NARENDRAMODI का कुशल कोविड प्रबंधन देश में सफल कोविड टीकाकरण अभियान का मुख्य कारक है। प्रदेश में ज्यादातर शहरों में बारिश का सिलसिला जारी है। पिछले 24 घंटों की बारिश के दौरान नर्मदा, ताप्ती, शिप्रा समेत छोटी नदियों का जल स्तर बढ़ गया है। अब तक प्रदेश में तेरह दशमलव दो आठ इंच बारिश हो चुकी है। यह सामान्य से दो इंच यानी अठारह फीसदी ज्यादा है। नर्मदापुरम से हमारे संवाददाता ने बताया कि जिले और आसपास के इलाकों में हुई भारी बारिश के बाद तवा डैम के ग्यारह गेट खोलने पड़े। तवा डैम से पानी छोड़े जाने पर नर्मदापुरम, धार, अलीराजपुर, हरदा, देवास, सीहोर, रायसेन और खंडवा जिले में नर्मदा किनारे रह रहे लोगों को अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग ने भोपाल समेत 19 जिलों में हल्की से तेज बारिश और कहीं कहीं भारी बारिश की संभावना जताई है। विश्व प्रसिद्ध बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक उज्जैन स्थित भगवान महाकालेश्वर की श्रावण माह में निकलने वाली सवारियों के क्रम में कल सवारी नगर भ्रमण पर अपने भक्तों को दर्शन देने के लिए परंपरागत मार्ग से निकाली जाएगी। पालकी में भगवान श्री मनमहेश के स्वरूप में अपने भक्तों को दर्शन देने के लिए नगर भ्रमण पर निकलेंगे। हमारे संवाददाता ने बताया कि पालकी मंदिर से निकलने के बाद महाकाल रोड, गुदरी चौराहा, बख्शी बाजार और कहारवाड़ी से होती हुई रामघाट पहुंचेगी, जहां शिप्रा नदी के जल से भगवान का अभिषेक और पूजन अर्चन किया जाएगा। अब कुछ समाचार संक्षेप में। आईसीएसई ने अपने से संबद्ध स्कूलों के दसवीं बोर्ड के परीक्षा परिणाम आज घोषित कर दिए। शहडोल संभाग आयुक्त राजीव शर्मा और कलेक्टर अनूपपुर सोनिया मीणा ने आज अनूपपुर से अमरकंटक मुख्य मार्ग में किरर घाटी में मुख्य मार्ग पर हुई भूस्खलन और चट्टानों के गिरने की स्थिति का जायजा लिया और मौके पर उपस्थित लोक निर्माण विभाग और अधिकारियों से भूस्खलन रोकने के संबंध में चर्चा की। कृषि विज्ञान केंद्र देवास में भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद नई दिल्ली के चौरानवे स्थापना दिवस के अवसर पर कृषक परिचर्चा का आयोजन किया गया। खंडवा में खेलो INDIA गेम्स के तहत प्रतिभाओं को निखारने के लिए 19 जुलाई को कुश्ती के 20 बालक और 20 बालिकाओं का चयन प्रशिक्षण प्राप्त करने हेतु किया जाएगा। इस बुलेटिन में बस इतना ही। दीजिए अनुमति। नमस्कार।